अमाला केंट के एरफोर्स स्टेशन की दिवार फान खुसने की कुशिश करने वाले यूवक ने अभी बड़ा खुलासा नहीं किया है आखिर उसकी मन्शा क्या थी आज पुलिस अरोपी को कोट में पेश करके गहन पूस्ताज के लिए रिमांड पर लेगी अभी तक प्रात्विंग पूस्ताज में सामने आया है कि अरोपी रामु पावंटा साहिब स्तिध दवा की फैक्टरी में काम करता था जो पावंटा साहिब से बस में सवार होकर धनकोर पहुँचा था पंजोकरा थाना पर वारी गुर्षण कुमार ने बताया कि पूश्टास में सामने आया है कि यूवक नशेमे था अरोपी ने बताया कि उसने सोचा था कि दिवार की उस तरफ उत्तर प्रदेश है इसलिए उसने दिवार फांदने की कोशिश की हलांकि पुलिस गेंग पूस्तास के लिए अरोपी को रिमांड पर लेगी गोर तलब है कि अमबाला केंट के जिस एरफोर्स स्टेशन पर राफिल तेनाथ है वहां मंगलवार रात जामनिया राजीपूर निवासी रामू स्टेशन के करीब 12 फिट लंबी दिवार को फांता हुआ पकड़ा गया था एरफोर्स ने युवक से पूस्तास के बाद अमबाला पुलिस को सोब दिया था विंक कमांडर यश्वन्त के मुतावि मंगलवार शाम 27 पर सुरक्षा कर्मियों ने एक संदित युवक को पकड़ा युवक एर के पोश्ट नंबर 22 बी के सामने सीड़ी लगा आती समवेदनशील एरिया में गुसने की कोशिश कर रहा था विडियो डेस्क अमरुजला.com अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें